हेलो दोस्तों, आज शेयर करने वाली हूँ मैं आपके साथ पालक मेथी के मज़ेदार पकौड़ों की रेसिपी, हेल्दी भी, टेस्टी भी और बहुत ही इजी तरीके से बनने वाली रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक बड़े साइज का बाउल ले लिया था, ये फिर भी छोटा पड़ गया था तो मैंने चेंज कर दिया था। आप पहले से ही अच्छे से बड़ा वाला बाउल लीजिएगा, इसे मिक्स करने में आपको आसानी हो। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पालक ली थी, बारीक चॉप कर ली थी पालक को। और पालक आप अपने हिसाब से क्वांटिटी यहाँ पे ले सकते हो। तो पालक को अच्छे से बारीक चॉप करने के बाद मैंने यहाँ पे मेथी ले ली थी। मेथी और पालक मेथी और पालक मैंने यहाँ पर डाल दी है। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आ, मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ एक बड़े साइज का प्याज लिया था और इसको मैंने इस तरीके लंबा सा आ, लंबा ही लच्छादार इसको चॉप करना है और यहाँ पर इसको चॉप करके इसमें ऐड कर दिया था। साथ में मैंने बहुत सारा धनिया ऐड की है, धनिया पत्ती ऐड की है इसमें। और धनिया पत्ती ऐड करने के बाद सारे मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने अजवाइन डाली है। तो अजवाइन का फ्लेवर भी बहुत अच्छा होता है, डाइजेशन सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छा होता है। इसके साथ ही मैंने जो बर्तन था उसको चेंज कर लिया था, वो छोटा पड़ रहा था, उसके बाद मसाले ऐड किए थे। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैंने लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया था, आधा ही चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया था इसमें। और नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड कर दीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पर मैंने आ, थोड़ा सा जीरा ऐड किया था। जीरे से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सारे ही मसाले आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ऐड करिएगा। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी चिल्ली फ्लेक्स भी ऐड की हैं और थोड़ी सी मैंने साथ में मेथी भी डाली थी, थोड़ी सी मैंने कसूरी मेथी भी ऐड की थी। और यहाँ पर कसूरी मेथी ऐड, थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया था। अब यहाँ पर मैं बेसन ऐड कर दूँगी। तो बेसन जो है हम उस हिसाब से लेंगे जब हमारा एक अच्छे सा मिश्रण रेडी हो जाए। तो तो सबसे पहले हम यहाँ पर बिना पानी डाले हुए बेसन को अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर ज़रूरत होगी तो उस हिसाब से हम इसमें पानी डालते हुए और थोड़ा सा बेसन डालते हुए एक अच्छा सा मिश्रण तैयार करेंगे, इससे हमारे जो पकौड़े हैं वो आसानी से बन जाएं। अब यहाँ पे सबसे पहले बेसन को ऐड कर लिए था, थोड़ा सा पानी ऐड किया है, ज़्यादा स्टार्टिंग में पानी ऐड नहीं करना है, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए इसको हमने अच्छे से मसलते हुए बना लिया था। अब थोड़ी सी बेसन की और ज़रूरत पड़ेगी तो मैंने यहाँ पे टोटल ढाई चम्मच के करीब बेसन ऐड किया था और यहाँ पे फिर मैंने एक चम्मच और डाल दिया था, डेढ़ चम्मच मैंने पहले डाला था। और इसको हम अच्छे से इस तरीके से मसलते हुए तैयार कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए जो हमारे पकौड़े बनाने का मिश्रण है वो तैयार हो चुका है और इसको हम इस तरीके से एक सार करते हुए इस तरीके से हम थोड़ा सा कवर करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। पानी हमें ज़्यादा घोल तैयार नहीं करना है, ज़्यादा पतला जिस तरीके से हम पकौड़े बनाते हैं उस हिसाब से तैयार नहीं करना है। यहाँ पे इसको 10 मिनट हो चुके थे। अब एक बार और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए पहले हाथों में थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए इस तरीके से हम एक घोल जो अपना मिश्रण है वो अच्छे तरीके से अलट पलट करते हुए मिक्स कर लेंगे। और इस तरीके से फिर हम किसी भी शेप में इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से गोल शेप में थोड़ा पक, इन पकौड़ों को मैं बना रही हूँ। आप किसी भी शेप को दे सकते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से मैं गोल कर लिया था। कढ़ाई को मैंने ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया था। पहले हम चेक करेंगे कढ़ाई को। कढ़ाई को एकदम तेज़ फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे हमें इसको गर्म नहीं करना है। नॉर्मली ये गर्म हो जाए उस हिसाब से करना है और लो फ्लेम पे हमें इसको अच्छे से सेकना है। जब ये नीचे से अच्छे से सिक जाएगा तो ऊपर से इसको अलट पलट करते हुए हमें अच्छे से सेक लेना है। देखिए हम ज़्यादा जब ये अच्छे से सिक जाए नीचे से तब हमें इसको इस तरीके से पलट लेना है। अच्छे से लो फ्लेम पे हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। इससे जो अंदर से भी ये बहुत अच्छे से सिक जाएगा, करारे करारे एकदम खस्ता पकौड़े बनके तैयार होंगे। इसको आप हरी चटनी के साथ, tomato ketchup, green chilli sauce या किसी के अमचूर की खट्टी मीठी चटनी के साथ भी आप इसको खाइएगा। यकीन माने बहुत टेस्टी लगते हैं, बहुत ही हेल्दी होते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होते हैं। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इस तरीके से देखिए, एक जो मैंने डाले हुए थे एक बंच मेरा बिल्कुल बनके तैयार है। हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुका था। इस तरीके से ही इसको बनाना है। और यहाँ पे मैंने एक पूरा बंच निकाल लिया था। दूसरा जो मैंने बना के तैयार किया था सेम वही प्रोसेस में दूसरा भी हम इसमें रेडी कर लेंगे। तो इस तरीके से बन के तैयार हो जाएंगे। अगर एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये वाली रेसिपी मेरी पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी खस्ता मेथी और पालक के पकौड़ों की रेसिपी कैसी लगी। तो पूरे ही पकौड़े बन के तैयार हैं। मैंने प्लेटिंग कर दी है। यहाँ पर मैं अमचूर की खट्टी मीठी चटनी रख रही हूँ। यकीन मानिए इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। देखिए खाने में ही बहुत, देखने में ही बहुत टेस्टी लग रहे थे, खाने में भी उतने ही टेस्टी बने हुए थे। और इस तरीके से एक तोड़ के दिखाती हूँ, ट्राई करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए बाय।